हेलो बच्चों, कैसे हो? शुरू करना है बेटा? आज हमें मैथ्स के रिवीजन का सेकंड डे शुरू करना है। फर्स्ट डे का लेक्चर I hope आपको अच्छा लगा होगा। मुझे बहुत सारे बच्चों के मैसेज भी है, बहुत अच्छा लगा। बच्चों मैं प्रॉमिस करता हूं अगर आपको फर्स्ट लेक्चर अच्छा लगा होगा, आज का जो सेकंड लेक्चर है वो आपको उससे भी बढ़िया लगेगा। इसमें मैं बहुत सारे कंसेप्ट कवर करूंगा और इसमें बहुत सारा आपको मजा आएगा आपको, ये मेरा प्रॉमिस है। ओके, तो देखिए बच्चों आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में हमने स्टार्ट किया था चैप्टर सेंट्रल टेंडेंसी, और बच्चों लास्ट लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाए थे मीन मीडियन मोड के प्रॉपर्टीज मैंने आपको पढ़ाए थे। आज हम सबसे पहले पढ़ने वाले हैं arithmetic mean, geometric mean, harmonic mean के प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे और साथ में हम लोग थोड़ा डिस्पर्शन का पार्ट भी पढ़ेंगे। चलेगा बेटा? तो बहुत कुछ पढ़ना है आज, हमें बहुत सारे फॉर्मूलाज पढ़ना है। I hope आप सब लोग तैयार है। चलेगा? चलो सब जोश में आ जाते हैं फटाफट। और बेटा मैं चाहूंगा आप सब लोग मैथ्स पढ़ रहे हो, प्लीज सब लोग थोड़ा सा कैलकुलेटर साथ में लेके बैठिए और हो सकेगा तो एक छोटा सा मतलब एक, एक नोटबुक साथ में लेके बैठिए। अगर आपको कोई भी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट लगता है तो उसे फटाफट आप लोग उसे नोट डाउन कर लीजिए साथ में। चलेगा? तो एक छोटा सा नोटबुक और साथ में कैलकुलेटर आपके साथ में होना चाहिए और पेन तो जरूरी है लिखने के लिए। चलो आपको एक मिनट का समय दे रहा बच्चों, चलो फटाफट ये चीज गैदर कर लो फास्ट फास्ट। अपने बैग में से आप लोग नोटबुक, कैलसी, पेन निकाल लीजिए। चलो चलो जल्दी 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 फास्ट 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 फास्ट। चलो जब तक ये बच्चे सब ये ले रहे तब तक के लिए काम करता है। अगर मैं कल के लेक्चर का पार्ट रिवाइज करूं चलेगा, फटाफट रिवाइज करते हैं। बच्चों मुझे बताओ सेंट्रल टेंडेंसी के टाइप कितने होते हैं बताओ बच्चों? पांच। कौन से होते हैं? Arithmetic mean, median, mode, geometric mean और हार्मोनिक मीन। सेंट्रल टेंडेंसी का और एक नाम क्या आता है? एवरेज। क्या आता है बेटा? एवरेज। मैंने बताया था एवरेज के दो टाइप कौन से होते हैं, याद नहीं आ रहा है बताइए please. Mathematical average and positional. जो ग्राफ से मिलता वो कौन है? पोजिशनल एवरेज। और जो ग्राफ से नहीं मिलता वो कौन है? Mathematical average. कुछ याद आ रहा है क्या बेटा आपको? पक्का बेटा? फिर मुझे बताओ पोजिशनल में कौन कौन आता है? Median and mode. Mathematical में कौन आता है? एएम, जीएम और एचएम। क्या सब इससे कंफर्टेबल है? पक्का बेटा? फिर इसके बाद देखिए <clears throat> बेटा आप मुझे बताओ प्रॉपर्टीज में फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या थी बताइए? If all observations are same, mean median mode all are same. Second क्या होता? Sum of deviation, sum of deviation of all observation about arithmetic mean क्या होता है? जीरो। याद आ रहा है क्या? Next property, sum of squares of deviation of all observation about mean is minimum. कुछ याद आ रहा है बेटा? स्क्वायर का सम मीन के लिए क्या आता है? मिनिमम।
Next property combined arithmetic mean x one two bar, क्या था formula? N one x one bar plus N two x two bar upon N one plus N two. उसका अगली property change of scale and change of origin. Change of origin का मतलब क्या होता है? Addition and subtraction. Change of scale का मतलब क्या होता है? Multiplication and division. Mean median mode, mean median mode affect किससे होते हैं? स्केल से या ओरिजिन से? दोनों से। ऐड क्या तो ऐड, मल्टीप्लाई क्या तो मल्टीप्लाई। अगर आपके पास x नाम का वेरिएबल है, x को b से मल्टीप्लाई किया, उसमें a ऐड किया तो y मिलता है, तो मीन को भी b से मल्टीप्लाई करो, उसमें a क्या करेंगे? ऐड, तो y का क्या मिलेगा? मीन। याद आ रहा बेटा आपको? इतने सारे प्रॉपर्टी हमने डिस्कस किए थे। चलो तो अब एक काम करते हैं, आज हमें सबसे पहले शुरू करना with the properties of AM, GM और एचएम, और उसके लिए सबसे पहले हम लोग शुरुआत करेंगे with the concept of combined harmonic mean. बच्चों क्या आपको कंबाइंड अरिथमेटिक मीन पता है क्या? यस। अब देखिए कंबाइंड हार्मोनिक मीन क्या होता है। सपोज मेरे पास दो ग्रुप है, आयो बेटा ऐसा विजिबल है बेटा आपके लिए। सपोज बच्चों मेरे पास दो ग्रुप है, फर्स्ट ग्रुप और second group. Okay, sound clear है? आवाज आ रही है? पक्का? चलो देखो यार, फर्स्ट ग्रुप में N1 ऑब्जर्वेशन है, दूसरे में N2 observation, number observation. First group में N1 ऑब्जर्वेशन है, सेकंड में N2 ऑब्जर्वेशन है। फर्स्ट का हार्मोनिक मीन H1 है, सेकंड का हार्मोनिक मीन H2 है। ओके, ये दोनों ग्रुप मैंने कंबाइन किए। इस 1 और 2 मतलब कंबाइंड ग्रुप का अगर मुझे हार्मोनिक निका, मीन निकालना है, अगर मुझे कंबाइंड ग्रुप का निकालना हार्मोनिक मीन, तो H12 का फॉर्मूला होता है N1 plus N2 upon N1 upon H1 plus N2 upon H2। ये हार्मोनिक मीन का छोटा सा फॉर्मूला है। चलो बताओ बच्चों, कंबाइंड हार्मोनिक मीन का नोटेशन क्या होता है? H12। क्या होता है बेटा? H12। और बोलो फॉर्मूला बताइए जल्दी क्या होता है? N1 plus N2 upon N1 upon H1 plus N2 upon H2। अब इस पे क्वेश्चन देखिए, सारा पार्ट समझेगा। चलो फटाफट क्वेश्चन नंबर 5 आपके सामने पढ़ लीजिए। दो ग्रुप है, पहले में 80 observation, sorry there are two group with 80 and 70 as their harmonic mean. 80 70 को ना बेटा हार्मोनिक मीन, तो पहले का क्या होता है H1, दूसरे का क्या होता है H2, हार्मोनिक मीन है। और कंटेनिंग 16 एंड 14 ऑब्जर्वेशन, ये को number of observation. First group में जितने ऑब्जर्वेशन है वो क्या होता है N1, और सेकंड में क्या होता है N2। N1 N2 stands for number of observation, H1 H2 stands for harmonic mean. समझ में आ रहा है बेटा आपको? बोलो कितना ऑब्जर्वेशन है 16 14, और कितना हार्मोनिक मीन है 80 और 70। चलो ट्राई करते हैं कंबाइंड हार्मोनिक मीन, फॉर्मूला आपके सामने फटाफट। N1 plus N2 16 plus 14 upon N1 upon H1 plus N two upon H two. I hope सबने कैल्सी निकाला है। N two upon H two, ऊपर कितना आएगा? ऊपर तीस आएगा बेटा, और नीचे कितना आएगा? सोलह बाय अस्सी कितना आएगा? पॉइंट टू, चौदह बाय सत्तर कितना आएगा? Point two, point S point two, point four, तीस बाय पॉइंट फोर। चला कैल्सी पे, तीस बाय पॉइंट फोर कितना आता रे? करना पड़ेगा कैल्सी पे, नहीं ओरली करूँ क्या? आई थिंक तीस by point four seven seventy five आता शायद से, देख लो यार आप, सेवेंटी नन आंसर आता है, आ रहा है बेटा सबका, चलो कोई दिक्कत नहीं, नन भी ऑप्शन होता है ना, उसमें डरने की बात नहीं बेटा, नन भी एक ऑप्शन होता है, ठीक है बेटा। चलो आपका सबका आंसर आ रहा है क्या? गुड। क्वेश्चन फाइव समझ में आ रहा है? कंबाइंड हार्मोनिक मीन क्लियर है? फटाफट रिवाइज करते हैं। बोलो कंबाइंड हार्मोनिक दो ग्रुप है, N one N two, H one H two. बोलो कंबाइंड हार्मोनिक मीन का फॉर्मूला क्या है? N one plus N two upon N one upon H one plus N two upon H two. Okay, जिसको चाहिए होगा तो आप लोग बस इसका स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए, तो फॉर्मूला आपके पास रहे, सम भी आपके पास रहेगा। आज मैं कमेंट बॉक्स में ये पीडीएफ शेयर करता हूँ, टेंशन मत लीजिए, PDF file comment box share करता हूँ। लास्ट टाइम रह गया तो मैं आज मैं शेयर करूंगा पक्का। चलिए स्क्रीनशॉट निकाला, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए प्रॉपर्टीज ऑफ एएम, जीएम और एचएम एकदम अच्छे से। बेटा बीच में देखो यहाँ पे एक पार्ट है change of scale, change of origin, ये लास्ट टाइम डिस्कस किया था, इस पे हम फिर से टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। अब properties of AM, GM and HM एकदम मेन पार्ट है, ध्यान सुना। ये जो प्रॉपर्टीज है ट्रस्ट करो बेटा, इस पे एग्जाम में क्वेश्चन आने के मैक्सिमम चांस है। पहली प्रॉपर्टी, ओके, यहां पे नहीं, बस बता रहा हूं मैं आपको। If all observations are same, if all observations same, then AM, GM, HM all are same. ये तो सिंपल है बेटा। क्या प्रॉपर्टी है? If all numbers are same, मेरे कुछ नंबर्स है मेरे पास सेवन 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 सेवन, इनका अरिथमेटिक मीन भी क्या होगा? सेवन, ज्योमेट्री मीन भी क्या होगा? सेवन, और हार्मोनिक मीन भी क्या होता है बेटा? Seven. If all numbers are same तो एएम, जीएम, एचएम ये सभी बेटा क्या होते हैं? सेम। अगली जो property, okay, that is very special property, property for two number. देखो बच्चों, आपको पांच नंबर, दस नंबर, पंद्रह नंबर का ज्योमेट्रिक मीन, हार्मोनिक मीन निकालना आता है। आई होप आपने फॉर्मूला पढ़े, मैं उस पर टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं डायरेक्टली प्रॉपर्टीज पे आ रहा हूं। अब देखिए, अगर आपके सामने दो नंबर है, अगर आपके पास दो नंबर है ए एंड बी, कौन है? ए और बी। अगर मुझे दो नंबर का, अगर मुझे दो नंबर का अरिथमेटिक मीन निकालना है तो कैसे करेंगे? दोनों का एडिशन अपॉन टू, यस और नो। और दो नंबर का अगर मुझे ज्योमेट्रिक मीन निकालना है तो क्या फॉर्मूला है? Root A B. I hope आपने पढ़ा होगा। दो नंबर के हार्मोनिक मीन का फॉर्मूला क्या है? Two A B upon A plus B. ये आपको बाहर होना चाहिए, it is a very very important property.
फिर से बता बच्चों, हम बात कर रहे ये फॉर्मूला किसके लिए एप्लीकेबल है? Only for two number, only for two number, ना तीन के लिए ना चार के, सिर्फ किसके लिए? दो नंबर। अगर मेरे पास दो नंबर है ए और बी, बताओ दो नंबर के अर्थमेटिक मीन का फॉर्मूला क्या है? A plus B upon two. बोलो बोलो, याद हो जाएगा फॉर्मूला। फिर बोलो दो नंबर के ज्योमेट्रिक मीन का फॉर्मूला क्या है? Root A B. फिर बोलो दो नंबर के हार्मोनिक मीन का फॉर्मूला क्या है? Two A B upon A plus B. दोबारा बताइए, दो नंबर का अर्थमेटिक मीन क्या है? A plus B upon two. दो नंबर का ज्योमेट्रिक मीन क्या है? रूट ए बी। और दो नंबर का हार्मोनिक मीन क्या है? Two A B upon A plus B. ये प्रॉपर्टी सिर्फ किसके लिए एप्लीकेबल है? दो नंबर के लिए। लेकिन अगर दो से ज्यादा नंबर है, मतलब दो नंबर तीन, सॉरी सॉरी इसमें और एक वैरायटी है बच्चों, ये दो नंबर के मैं क्या पढ़ा? ए एम, जी एम और एच एम का फॉर्मूला पढ़ा। और इनका अगर आप रिलेशन बनाएंगे तो याद रखना दो नंबर के लिए A M, G M, H M का रिलेशन क्या होता है? G M square is equal to A M into H M. G M square क्या होता है? A M into H M. ये प्रॉपर्टी सिर्फ किसके लिए एप्लीकेबल है? ओनली फॉर टू नंबर। दो नंबर के लिए A M, G M, H M में क्या रिलेशन है? G M square equal to A M into H M. Exam में क्या करेंगे? तीन में से कोई भी दो देंगे, तीसरा पूछेंगे। अगर आपको ए एम एच एम दिया है, can you find G M? Yes. अगर आपको जी एम और ए एम दिया है, can you find H M? Yes. समझ में आ रहा है क्या बेटा आपको? तीन में से अगर कोई भी दो पता है, तीसरा आप निकाल सकते हो। ये किसके लिए एप्लीकेबल है? ओनली फॉर टू नंबर। दो नंबर के लिए A M, G M, H M में क्या रिलेशन है? G M square equal to A M into H M. चलो बहुत शानदार। <coughs> अब देखो, अब हम पढ़ने वाले next property, relation between A M, G M and H M. Relation between A M, G M and H M for any number. Any मतलब कितने नंबर, एक छोटा एग्जांपल लूंगा। अगर मेरे पास दो नंबर है, मेरे पास दो नंबर है, सपोज सिक्स, नहीं एक काम करते हैं, सपोज फोर और नाइन, दो नंबर लेते हैं, चार और नौ नंबर। मुझे आता है इन दो नंबर का अर्थमेटिक में निकालो, कैसे करेंगे? A plus B upon two कितना आएगा? सिक्स पॉइंट फाइव, यस और नो? फिर बच्चों मुझे आता हूं, ये दो नंबर का ज्योमेट्रिक मीन करो, क्या फॉर्मूला है? रूट ए बी ना, रूट ए बी, दोनों को मल्टीप्लाई कर रूट कितना आता है? सिक्स। फिर दो नंबर का हार्मोनिक मीन निकालो, क्या फॉर्मूला है? Two A B upon A plus B, two A B upon A plus B. I think वो फाइव पॉइंट समथिंग आता है, बाद में देख लो बेटा, फाइव पॉइंट समथिंग आता है। दो नंबर थे चार और नौ, मैंने अर्थमेटिक में निकाला, ज्योमेट्रिक में निकाला, हार्मोनिक में निकाला। आपको क्या दिख रहा है? A M, G M, H M में से बड़ा कौन है? ए एम। सबसे छोटा कौन है? एच एम। और बीच वाला कौन है? जी एम। तो क्या ना से A AM is always greater than GM is always greater than HM. AM हमेशा क्या होता है? बड़ा। HM क्या होता है? छोटा। और GM क्या होता है? बीच वाला। बट ये कब होता है? If number are unequal, but if numbers are same, आठ आठ, eight eight, if numbers are same तो AM भी क्या होगा? 8, GM भी क्या होगा? 8, HM भी क्या होगा? 8, तीनों क्या होंगे? सेम। तो क्या ना इसे AM is either greater than और equal to GM, GM is either greater equal to HM. AM GM से बड़ा होगा नहीं तो इक्वल। बात समझी क्या? नंबर इक्वल है, AM GM HM तीनों भी इक्वल। ओके, ये बेटा हमारा जनरलाइज रिलेशन है। ओके, और याद रखना this relation, this relation is useful for any number. ये सिर्फ दो नंबर के लिए मैंने एग्जाम्पल आपको दो का दिया था, पर अगर नंबर तीन हो, चार हो, पांच हो, छह हो, किसी के लिए भी ये प्रॉपर्टी चलती है। पहले जो दो थे ना बेटा प्रॉपर्टी, ये सिर्फ किसके लिए थे? दो नंबर के लिए। बट प्रॉपर्टी नंबर थ्री, नंबर कितने भी हो, दो हो, तीन हो, चार हो, कितने भी नंबर हो, हमेशा बड़ा कौन होता है? एएम, छोटा कौन होता है? एचएम, बीच में क्या आता है? जीएम। प्रोवाइडेड नंबर इक्वल नहीं है, अगर इक्वल होंगे तो तीनों भी क्या होंगे? सेम। बात समझा बेटा? चलो मैं आगे बढ़ता हूं। आई होप स्पीड ठीक है, आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, कुछ भी दिक्कत है प्लीज मुझे बता दीजिए बेटा। ओके, चलिए अगला हम पढ़ने वाले application of AM, GM and HM. ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे अभी तक एग्जाम में कम से कम 10 से 12 बार क्वेश्चन आ चुका है, तो इसको एकदम हम लोग आईएमपी मार्क करेंगे। Application of AM, GM and HM. यार आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, कोई आदमी बोलता है फाइंड एवरेज, फाइंड एवरेज, तो आप क्या करते हो? मीन निकालते हो। अगर आपके पास तीन नंबर है, अगर आपके पास तीन नंबर है, किसने बोला फाइंड एवरेज, क्या करोगे? तीनों का एडिशन अपॉन तीन करोगे, सही ना? एडिशन अपॉन तीन। लेकिन वो तो अर्थमेटिक मीन हो गया ना बेटा। बट क्या हर बार एवरेज का मतलब अर्थमेटिक मीन होता है क्या? ना। Average can be either arithmetic mean और ज्योमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन। याद रखिए बेटा, average can be either arithmetic mean और ज्योमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन। हर एवरेज का मतलब अर्थमेटिक मीन नहीं होता है। तो सवाल उठता है ज्योमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन काम में कब आता है? ध्यान सुनना, एप्लीकेशन में एक फेमस एप्लीकेशन है एवरेज स्पीड। एग्जाम में क्या करेंगे, आपको बोलेंगे फाइंड एवरेज स्पीड, स्पीड का एवरेज निकालने बोलेंगे। आप सबको पता है यार स्पीड क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। ये पता है क्या आपको? जैसे अज्यूम करो बेटा, अज्यूम करो आपके सामने एक चिंटू है, ओके, वो चिंटू क्या करता है, वो दो घंटा भागता है। कितना? दो घंटा। और दो घंटे में वो अस्सी किलोमीटर कवर करता है। बेटा चिंटू दो घंटे में अस्सी किलोमीटर भागता है। अब बेटा दो घंटे में अगर वो अस्सी किलोमीटर भाग रहा है तो एक घंटे में कितना भागेगा? चालीस ना। तो चालीस किलोमीटर पर आवर उसका स्पीड है। दो घंटे में अस्सी किलोमीटर, तो एक घंटे में कितना आएगा? चालीस। तो चिंटू चालीस के स्पीड से भागता है। स्पीड कैसे निकाला आपने? एटी अपॉन टू। एटी कौन था? डिस्टेंस कवर्ड, और टू कौन था? टाइम रिक्वायर्ड। तो बताओ बच्चों स्पीड का फॉर्मूला क्या है? Distance upon time. I hope समझ में आ रहा है बेटा आपको पक्का। ये रिवीजन क्लासेस से थोड़ा मैं शॉर्ट में ले रहा हूं, ओके बेटा। बड़ा फिर से मुझे बताओ बच्चों, बोला बता बच्चों स्पीड का बोलो फॉर्मूला क्या है? बोलो स्पीड का फॉर्मूला क्या है? डिस्टेंस अपॉन टाइम। बोलो रे स्पीड क्या होता है? Distance upon time. अगर स्पीड अगर डिस्टेंस और टाइम पे डिपेंड करता है, ध्यान सुनना, अगर एग्जाम में आपको बोलेंगे फाइंड एवरेज स्पीड, अलग अलग जर्नी आपको देंगे और बोलेंगे फाइंड एवरेज स्पीड। जब भी सम आता है एवरेज स्पीड का, जब भी सम आता है एवरेज स्पीड का, आप ध्यान रखिए अगर क्वेश्चन में सभी जर्नी का अगर डिस्टेंस सेम दिया है, अगर क्वेश्चन में सभी जर्नी का अगर डिस्टेंस सेम दिया है, यूज कीजिए हार्मोनिक मीन। मैं दोबारा बता रहा हूं, अगर सभी जर्नी का डिस्टेंस क्या दिया है सेम, यूज क्या करेंगे? हार्मोनिक मीन। बिल्कुल टेंशन मतलब बेटा, मैं क्वेश्चन से पूरा बता दूंगा। अब मैं प्रॉपर्टी डिस्कस कर रहा हूं, जब मैं एमसीक्यू लूंगा तो प्रॉपर समझेगा। अगर हर एक जर्नी का टाइम सेम है, हर जर्नी का टाइम सेम है, तो यूज करो अरिथमेटिक मीन। दोबारा बता रहा हूं, अगर सपोज एक बंदा है, वो सिटी ए से सिटी बी जा रहा है, सिटी बी से सिटी सी जा रहा है, सिटी सी से सिटी डी जा रहा है, और आपका एवरेज स्पीड पूछा है, चेक करो अगर हर एक जर्नी का डिस्टेंस सेम है सौ किलोमीटर, सौ किलोमीटर, सौ किलोमीटर, तो हम यूज क्या करेंगे? हार्मोनिक मीन। अगर हर एक जर्नी का टाइम सेम है दो घंटा, दो घंटा, दो घंटा, यूज क्या करेंगे? अरिथमेटिक मीन। कुछ नालायक बोलेंगे सर अगर डिस्टेंस एंड टाइम दोनों सेम नहीं है, if distance and time both are not same, अगर दोनों सेम नहीं है तो क्या करेंगे? उस केस में एवरेज स्पीड के लिए हम फॉर्मूला यूज करेंगे Total distance upon total time. याद रहेगा बेटा। चलो दोबारा बताइए, अगर डिस्टेंस सेम हो तो क्या करेंगे? हार्मोनिक मीन। टाइम सेम हो तो क्या करेंगे? अरिथमेटिक मीन। और दोनों सेम ना हो तो क्या करेंगे? Total distance upon total time. इसके जब क्वेश्चन देखेंगे तो सारा फंडा समझेगा। और कुछ नालायक ये भी बोलेंगे सर अगर दोनों सेम हो तो सर डिस्टेंस भी सेम और टाइम भी सेम है, क्या फर्क पड़ रहा है? अगर डिस्टेंस भी सेम है टाइम भी सेम है, हार्मोनिक मीन से करो या अरिथमेटिक मीन से, आपका आंसर क्या आएगा? सेम। ठीक है, चलो एक काम करते हैं यार, सबसे पहले इसका फटाफट आप इसका स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। ओके, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलो पहले प्रॉपर्टी, इसका निकालो स्क्रीनशॉट फटाफट, निकाल बड़ा स्क्रीनशॉट आपने, डन। चलिए अब ये प्रॉपर्टी निकाला स्क्रीनशॉट, डन। चलिए अब इसका निकालो प्रॉपर्टी 4 का स्क्रीनशॉट। चलिए क्लिक किया, डन। तो बच्चों ये हमने पढ़े चार प्रॉपर्टी पढ़े A M G M H M के, राइट। अब इसके ऊपर कुछ क्वेश्चन देखिए, सारा पार्ट आपको समझेगा। चलो फटाफट फास्ट फास्ट अभी <clears throat> ये जो क्वेश्चन अभी मैंने किया करवाया तो वही क्वेश्चन है, इजी ना यार। दो नंबर दिए 4 और 9, और दो नंबर के लिए आपको क्या निकाला A M G M H M, बस फॉर्मूला बोलो, वैल्यू आप निकालो। बता बच्चों दो नंबर के लिए बोलो ए एम का फॉर्मूला क्या है? A plus B upon two. A के बदले क्या रखना है? 4, बी के बदले 9। कैलकुलेशन कर लेंगे। फिर बताओ दो नंबर के लिए ज्योमेट्रिक मीन का फॉर्मूला क्या है? रूट ए बी, ए के बदले रखो 4, बी के बदले रखो 9। दो नंबर के लिए बोलो हार्मोनिक मीन का फॉर्मूला क्या है? Two A B upon A plus B, A के बदले रखो 4, बी के बदले 9। कैलकुलेशन कर लेंगे आप लोग। चलो फटाफट, स्पीड ठीक है यार, पक्का इतना टाइम पास आप कर सकते हो आप लोग। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 9 थोड़ा सा अलग है, ध्यान से पढ़े क्वेश्चन 9। ओके अब देखो बेटा क्या बोला क्वेश्चन में, if arithmetic mean and geometric mean for two numbers are 6.5 and 6। बच्चों क्या बोला है, दो नंबर का अरिथमेटिक मीन 6.5 दिया है और ज्योमेट्रिक मीन 6। दो नंबर का एएम 6.5 है और जीएम कितना बेटा 6 है।
और आपको निकालना क्या है, दो नंबर। देखो बच्चों पिछले क्वेश्चन में क्या था, दो नंबर दिए थे और आपको ए एम जी एम पूछा था, यहाँ पे दिया क्या ए एम और जी एम और निकालने क्या है दो नंबर। बहुत सिंपल यार, क्या करेंगे, बेस्ट वे क्या है, गो बाय ऑप्शन। हर ऑप्शन में दो नंबर दिए, उसका ए एम निकालो, जी एम निकालो। जिसे ए एम कितना आएगा 6.5 और जी एम कितना आएगा 6। ऑप्शन क्या रहेगा सही। ट्राई करना है क्या, ऑप्शन ए आप बाद में ट्राई करो, मेरा मूड नहीं ट्राई करने का, चलेगा ना। हाँ मैं ऑप्शन बी ट्राई करूंगा। बोलो अच्छा ऑप्शन बी में दो नंबर कौन है, 9 एंड 4। उसका पहले ए एम निकालो, ए एम कितना चाहिए 6.5 और जी एम कितना चाहिए 6, तो ऑप्शन क्या रहेगा सही। बोलो अच्छा ए एम का फॉर्मूला क्या है, A plus B upon two, कितना आ रहा है 6.5। जी एम का फॉर्मूला क्या है, रूट ए बी, जी एम का फॉर्मूला क्या है रूट ए बी, कितना आ रहा है 6। तो क्या ए एम 6.5 और जी एम 6 आ रहा है क्या, तो ऑप्शन बी क्या रहेगा सही। खेल खत्म। कोई मुश्किल है क्या बेटा? यार प्रॉपर्टी बहुत ईजी है, ट्रस्ट मी बेटा, कंसेप्ट बहुत ईजी है। मैं पहले बता चुका हूं, स्टैटिक्स वाला पोर्शन है, स्कोरिंग पोर्शन है, बस स्टैट्स में आपको कंसेप्ट पता नहीं चाहिए। बच्चों का क्या होता है, बच्चे एग्जाम बोलते हैं पेपर टफ आता है। टफ कब आता है कि अगर आपने सारे कंसेप्ट नहीं पढ़े, सारे प्रॉपर्टीज, सारे कंसेप्ट अगर आपके क्लियर है, आपने सबकी प्रैक्टिस किए, तो ट्रस्ट करो maths will be the very scoring subject for you बेटा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 10 को देखिए फटाफट। Arithmetic mean and harmonic mean for 2 number. आगे 2 नंबर का फंडा है, 2 नंबर के लिए ए एम कितना दिया है 5, एच एम कितना दिया है 3.2 और पूछा क्या है जी एम। 2 नंबर का ए एम एच एम दिया और पूछा क्या है जी एम। सम किसका है 2 नंबर का। याद है कुछ बता बच्चों, 2 नंबर के लिए ए एम जी एम एच एम में क्या रिलेशन था, मुझे याद नहीं आ रहा, आप बताइए, बोलो बोलो बोलो। 2 नंबर के लिए ए एम जी एम एच एम में क्या रिलेशन है, G M square is equal to A M into H M. याद आ रहा है क्या पक्का? ए एम कितना रे 5 है, एच एम कितना है 3.2, ए एम कितना है 5 है, एच एम कितना है 3.2। करो मल्टीप्लाई, पांच इंटू थ्री पॉइंट टू सिक्सटीन आ रहा है क्या? तो जी एम का स्क्वायर अगर 16 है, जी एम का स्क्वायर 16 है, तो जी एम कितना आएगा 4। तो ऑप्शन कौन सा आएगा रे डी, मतलब फोर्थ ऑप्शन। That's it. 2 नंबर का समय, 2 नंबर में क्या रिलेशन था, G M square equal to A M into H M. तीन में से कोई भी दो पता है, तीसरा आप निकाल सकते हो। सब इसे कंफर्टेबल है। चलिए अब आगे बढ़ेंगे। अब हम बढ़ते question of application of A M G M and H M. अभी अभी ताजा ताजा मैंने आपको बताया था ए एम जी एम के एप्लीकेशन। कुछ याद आ रहा है क्या? भूल गए? बता बच्चों क्या एप्लीकेशन था? एवरेज स्पीड में याद आ रहा है क्या? एवरेज स्पीड के सब में अगर हर एक जर्नी का डिस्टेंस सेम है तो क्या करेंगे? Harmonic mean.
हर एक जर्नी का अगर टाइम सेम है तो क्या करेंगे? अरिथमेटिक मीन। मैं दोबारा बता रहा हूं बच्चों, डिस्टेंस सेम होगा तो क्या होगा? हार्मोनिक मीन। टाइम सेम होगा तो क्या होगा? अरिथमेटिक मीन। और डिस्टेंस और टाइम दोनों सेम नहीं है तो कैसे निकालेंगे? Total distance upon total time. कुछ याद आ रहा है? इसी कंसेप्ट पे बेटा अभी हमारे क्वेश्चन डिपेंड करते हैं। चलो एक काम करो, फटाफट क्वेश्चन नंबर 11 को पढ़ के निकालिए। मैं थोड़ा जूम करता हूं, जरा अच्छा रहेगा समझने के लिए। फटाफट क्वेश्चन 11 पढ़ के निकालिए। चले बेटा, पढ़ा आपने क्वेश्चन? देखो कुछ समझा क्या रे? क्या बोला है? Ramesh covered first 20 kilometre of his journey. बेटा यहाँ पे दो जर्नी दी है, देखो क्या बोला है, रमेश ने उसके जर्नी का पहला 20 किलोमीटर कितने समय में कवर किया? 30 मिनट। ये 20 कौन है? डिस्टेंस है बेटा। किलोमीटर में क्या होता है? डिस्टेंस, और मिनट्स में क्या होता है? टाइम। पहले जर्नी का डिस्टेंस कितना है? 20 किलोमीटर, और टाइम कितना दिया है? 30 मिनट। ओके, और अगर आपको मिनट्स को बेटा आवर में कन्वर्ट करना है तो डिवाइड बाय क्या करेंगे? 60। 30 बाय 60 कितना होता है? 0.5 आवर। समझ में आ रहा है बेटा आपको? मिनट्स का आवर करने का डिवाइड बाय 60 किया। बाद में क्या है? रिमेनिंग 29 किलोमीटर सेकंड जर्नी में, सेकंड जर्नी में कितना डिस्टेंस कवर किया? 29 किलोमीटर, और कितने समय में रहे? 40 मिनट। 40 मिनट का आवर करने के लिए डिवाइड बाय 60 कितना आता है? 0.6666। समझा क्या? मैं दोबारा बता रहा हूं बच्चों, ध्यान सुनना। <coughs> देखो यार, दो जर्नी है। रमेश ने क्या किया, सबसे पहले 20 किलोमीटर कवर किया, कितने समय बेटा, 30 मिनट मतलब 0.5 आवर में। फिर रमेश ने 29 किलोमीटर कवर किया, कितने समय में, 40 मिनट मतलब कितना बेटा, 0.666 आवर में। समझा क्या बेटा, दोनों जर्नी का डिस्टेंस दिया है और दोनों जर्नी का टाइम भी आपको दिया है, दोनों जर्नी का डिस्टेंस आपको दिया है और दोनों जर्नी का टाइम आपको दिया है। आपको क्या पूछा होता है बच्चों, आपको निकालना है क्या है, you have to find the average speed. आपको निकालना है क्या बेटा, एवरेज स्पीड निकालना है। ओके, अब बताओ एवरेज स्पीड के सब में पहले बताओ क्या दोनों जर्नी का डिस्टेंस सेम है क्या? ना, दोनों का डिस्टेंस सेम नहीं है तो हार्मोनिक मीन नहीं चलेगा। क्या दोनों जर्नी का टाइम सेम है क्या? ना, ना डिस्टेंस सेम है ना टाइम सेम है, ना डिस्टेंस सेम है ना टाइम सेम है। तो बताओ बच्चों एवरेज स्पीड हम कैसे निकालेंगे? Total distance upon total time. कैसे निकालेंगे रे? Total distance upon total time. बता बच्चों टोटल डिस्टेंस पहले कितना डिस्टेंस था, 20, फिर कितना है 29, टोटल डिस्टेंस कितना हो गया 49 kilometre upon total time. Time पहले कितना था 0.5, बाद में कितना हो गया 0.666। समझा क्या बेटा, टोटल डिस्टेंस कितना हो गया 20 पे 20 49, टोटल टाइम कितना हो गया 1.1666। झेपा क्या बेटा, अब करो रे total distance upon total time, 49 divided by 49 divided by 1.166, कितना आता है बता बच्चों, नियरली 42 आ रहा है क्या बेटा, पक्का? तो आंसर कितना आ रहा है 42 किलोमीटर पर आवर, हमारा एवरेज स्पीड है। सब इससे कंफर्टेबल है पक्का, श्योरली 100%। सबको झेप रहा है बेटा। यहाँ पे ना डिस्टेंस सेम था ना टाइम सेम था, तो हमने क्या किया, total distance upon total time, बस टाइम मिनट्स में दिया है उसको आवर में कन्वर्ट करना मत भूलिए। आगे बढ़ू, चलिए क्वेश्चन नंबर 12। अगर आप मैथ्स के पास एग्जाम क्वेश्चन देखेंगे तो आप नोटिस करेंगे इस एप्लीकेशन के ऊपर ऑलमोस्ट हर एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। It is very important application. चलो फटाफट बेटा आप लोग क्वेश्चन नंबर 12 को पढ़िए, फास्ट फास्ट पढ़ लिया, समझा क्या रे?
देखो बेटा क्वेश्चन में क्या बोला है, एन एरोप्लेन, एरोप्लेन पता ना बेटा आपको, ओके, एन जो उड़ता है, हाँ, an aeroplane flies from A to B. बच्चे एरोप्लेन है जो सिटी ए से सिटी बी जाता है, ए टू बी जाते वक्त उसका स्पीड कितना है, 500 किलोमीटर पर आवर। ये स्पीड है ना बेटा किलोमीटर पर आवर में। फिर बाद में क्या लाया, and comes back, come back का मतलब क्या होता है, बी से ए वापिस आता है, बी से ए वापिस आता है, कितने स्पीड से, 700 किलोमीटर पर आवर। बता बच्चों, जाते हो कितना स्पीड है, 500, आते हो कितना स्पीड है, 700। दोबारा बताओ, जाते हो कितना स्पीड है, 500, आते हो कितना स्पीड है, 700। पक्का श्योरली जाने का स्पीड दिया है, आने का स्पीड दिया है, और आपको क्या पूछा है पता है क्या, आपको निकालना है क्या है, you have to find the average speed of aeroplane. आपको निकालना है क्या बच्चों, एवरेज स्पीड निकालना है, एकदम आराम से। जब भी समय आता है एवरेज स्पीड का, जब भी समय आता है एवरेज स्पीड का, सबसे पहले चेक करो डिस्टेंस सेम है या टाइम सेम है। चलो बताओ बच्चों इस क्वेश्चन में क्या सेम है, डिस्टेंस या टाइम? करो कोशिश, क्या सेम है, डिस्टेंस या टाइम? टाइम, नालायक, सेम क्या है, डिस्टेंस है ना। वो पहले सिटी ए से सिटी बी जा रहा है, फिर बी से वापिस आ रहा है, जिनका दिमाग नहीं चल रहा है, बड़ा अज्यूम करो पुणे और बॉम्बे दो सिटी है, पुणे से बॉम्बे का डिस्टेंस, अगर पुणे से बॉम्बे का डिस्टेंस अगर 250 किलोमीटर है तो बता बच्चों बॉम्बे टू पुणे कितना हो गया, 250 होगा ना यार। अगर पुणे टू बॉम्बे का डिस्टेंस अगर 250 किलोमीटर है तो बॉम्बे टू पुणे भी कितना हो गया, 250 किलोमीटर। इसका मतलब क्या है, जो डिस्टेंस सिटी ए से सिटी बी का है वही किसका होगा, बी से लेकर ए का। यहां पे सेम कौन है, डिस्टेंस। अगर डिस्टेंस सेम है तो एवरेज के लिए क्या यूज करेंगे, हार्मोनिक मीन। क्या यूज करेंगे बेटा, harmonic mean. If distance is same हम यूज करेंगे हार्मोनिक मीन। और यहां पे नंबर कितने, दो, 500 और 700। बता बच्चों दो नंबर के लिए हार्मोनिक मीन का फॉर्मूला क्या होता है, two A B upon A plus B. पता है क्या, two A B upon A plus B. A कितना है रे, 500, बी कितना है 700, ए कितना है 500 और बी कितना है 700। कैलकुलेशन कर लेंगे पक्का, शायद से बड़े इसका आंसर 583 आता है, बाद में चेक करो जो भी आता है बेटा, आप चेक करो आंसर, ठीक है। कंसेप्ट बताना मेरा काम है, कैलसी पे आप कैलकुलेशन कर सकते हो, फटाफट करके देख लीजिए कैलकुलेशन जो भी आंसर आपका आ रहा है। समझा? डिस्टेंस अगर सेम है, कैसे क्या हम लोगों ने two A B upon A plus B, कितना बताओ आंसर आ रहा है क्या 583, पक्का? चलो डन। क्वेश्चन 11 का फोटो निकालना किसी को, क्लिक कर लो जिनको चाहिए होगा तो।
ट्वेल्व का क्लिक कर लो फोटो, ठीक है। चलो क्वेश्चन थर्टीन फटाफट, एकदम इजी है, साथ में करते हैं। अ साइक्लिस्ट, एक बंदा साइकिल पे जाता है, a cyclist pedals from his house to college, एक बंदा साइकिल पे जाता है, वो अपने घर से हाउस से कॉलेज जाता है, क्या स्पीड से? दस के स्पीड से। And back from college to house, college से घर जाता है, क्या स्पीड से? पंद्रह। देखो कितना नालायक है, घर से कॉलेज तो स्पीड कम है, इच्छा नहीं उसको कॉलेज जाने की, ओके स्पीड कितना है? दस का स्पीड, आराम से जा रहा है। और जब वो घर कॉलेज से घर वापिस आ रहा है, घर जाना जल्दी है उसको, हाँ कि नहीं, स्पीड बढ़, कितना स्पीड होगा उसका? पंद्रह। जाते कितना स्पीड है? दस, आते कितना है? पंद्रह। और आपको निकालना है क्या? Average speed. अब बताओ एवरेज स्पीड के सम में यहाँ पे क्या सेम है, डिस्टेंस या टाइम? बोलो बोलो क्या सेम है? डिस्टेंस ना। पहले जर्नी में कहां पे गया? घर से कॉलेज गया, फिर वापस कहां से आया? कॉलेज से घर। अब बता बच्चों, अगर घर से उसका कॉलेज अगर तीन किलोमीटर दूरी पे, तो कॉलेज से घर भी कितना होगा? तीन किलोमीटर। तो दोनों जर्नी का डिस्टेंस क्या है? सेम। तो यूज क्या करेंगे? Harmonic mean. बोलो बच्चों क्या फॉर्मूला है? Two A B upon A plus B. Yes और नो? सबको झेप रहा है क्या बेटा? क्या सब इससे कंफर्टेबल है? चलिए कैलकुलेशन कर लेंगे आप लोग, उसको टाइम वेस्ट नहीं करेंगे हम लोग। ये तो बेटा हो गया अपना सेंट्रल बेसिक पार्ट। एक शॉर्ट में एक बार इसकी अभी थ्योरी रिवाइज करें बेटा। एक मैंने टेबल बनाया, उस टेबल के जरिए सेंट्रल टेंडेंसी की सारी की सारी थ्योरी अच्छे से रिवाइज हो जाएगी। चलेगा बच्चों बताओ टाइप कितने थे? पांच। कौन से थे? एएम, मीडियन, मोड, जीएम और एचएम। बच्चों मुझे बताओ ये एएम, मीडियन, मोड जो भी टाइप है, इसमें से बचपन से आप लोग क्या ज्यादा यूज कर रहे थे? यस बेटा, क्या? अरिथमेटिक मीन। बच्चों एग्जाम में जैसे प्रैक्टिकल क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, स्टैट्स में थ्योरी एमसीक्यू भी आते तो थ्योरी भी अच्छे से करके जाना। ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी के लिए बेटा। अगर किसी ने पूछा सेंट्रल टेंडेंसी का बेस्ट मेथड कौन सा है, तो हम लोग क्या बोलेंगे? Arithmetic mean. बेस्ट कौन है बेटा? Arithmetic mean. भले बेस्ट अरिथमेटिक मीन है, बट दुनिया में पॉपुलर फेमस कौन है बेटा? मोड है। बेस्ट कौन है? अरिथमेटिक मीन है, बट मोस्ट पॉपुलर कौन है? मोड है। Next, based on all observation, मतलब किसके लिए सभी नंबर चाहिए होते। आपको पता है मोड का मतलब क्या है? जो नंबर सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है, तो मोड के लिए बाकी नंबर से मतलब नहीं, जो ज्यादा बार रिपीट है उसी से मतलब है। मीडियन का मतलब क्या है? Middle most value. मीडियन को ना आगे के नंबर से मतलब है ना पीछे से, मतलब किससे? Middle most value. But AM, GM और एचएम निकालते वक्त हर एक नंबर यूज करना पड़ेगा। तो ऐसा कहा जाता है arithmetic mean, geometric mean and harmonic mean are based on all observation. ये निकालते वक्त सभी नंबर यूज करना पड़ेगा। ओके बेटा, मैथमेटिकल प्रॉपर्टी, सिंपल भाषा में बोलूंगा, मैथमेटिकल प्रॉपर्टी मतलब कंबाइंड का फॉर्मूला। क्या कंबाइंड अरिथमेटिक मीन मैंने पढ़ा है क्या? हाँ। क्या कंबाइंड हार्मोनिक मीन मैंने पढ़ा है क्या? हाँ। कंबाइंड ज्योमेट्रिक मीन भी होता है, आपके मॉडल में उसका एग्जांपल है, बाद में देख लीजिए बेटा। कंबाइंड एएम होता है, कंबाइंड जीएम होता है, कंबाइंड एचएम होता है। जहां पे कंबाइंड का फॉर्मूला होता है उसे हम लोग बोलते हैं मैथमेटिकल प्रॉपर्टी। समझा के बेटा, कंबाइंड का फॉर्मूला होना मतलब कौन है? मैथमेटिकल प्रॉपर्टी होना। झेपा के बेटा। नेक्स्ट सैम्पलिंग से ये ज्यादा काम में नहीं आएगा, अभी छोड़ दो, पहले आता था, अभी सैम्पलिंग थ्योरी foundation में है नहीं तो एग्जाम में क्वेश्चन नहीं पूछेंगे। कैलकुलेशन में इजी कौन है और मुश्किल कौन है आप सबको बताए। मोड निकालना बहुत इजी है, मोड में सिंपली देख के बताए, जो ज्यादा बार रिपीट हो रहा है वो क्या होता है? मोड। मोड में आप देख के बता सकते हो, तो mode is easy to calculate. और सबसे डिफिकल्ट कौन है? ज्योमेट्रिक मीन। पता है बच्चों, ज्योमेट्रिक मीन निकालने के लिए रूट के कैलकुलेशन करने पड़ते हैं, बहुत मुश्किल है। तो मोस्ट इजी कौन है? अरिथमेटिक मीन। और मोस्ट डिफिकल्ट कौन है? ज्योमेट्रिक मीन। याद रखिए। ओपन एंड क्लास कंसेप्ट कोई पढ़ा है क्या बेटा आपने? ओके, ये अगर आपने पढ़ा होना चाहिए बेटा कंसेप्ट याद रखना बेटा। ओके, ओपन एंड क्लास के लिए, ओपन एंड क्लास के लिए कभी ऐसा देखा है क्या आपने? बिलो टेन, टेन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से थर्टी, जो रेगुलर क्लास में उन्होंने अच्छे से मैंने करवाया था। जिनको नहीं पता है ये बिलो टेन अबोव फोर्टी ऐसे क्वेश्चन होता है ना बेटा, इसे हम बोलते हैं ओपन एंड क्लास बोलते हैं। ओपन एंड क्लास के लिए क्या निकाल पाएंगे? ओपन एंड क्लास के लिए बेस्ट होता है मीडियन। ओपन एंड क्लास के लिए बेस्ट क्या आता है? मीडियन। और some time mode can be calculated. आप ओपन एंड क्लास के लिए एएम कभी निकाल नहीं सकते, जीएम कभी निकाल नहीं सकते, ना एचएम। क्यों? इसका आंसर रेगुलर क्लास में एक्सप्लेन किया था। ओपन एंड क्लास के लिए ना हम एएम निकाल सकते, ना जीएम, ना एचएम, बट ओपन एंड क्लास के लिए बेस्ट क्या निकाल पाएंगे बेटा? मीडियन। मोड कभी कभी आ सकता है। इतनी थ्योरी आप याद रखें। It is all about theory of central tendency. अगर चाहिए होगा तो इस चार्ट का भी आप फोटो क्लिक कर सकते हो। फिर हम आगे बढ़ेंगे डिस्पर्शन की तरफ। सबको कॉन्फिडेंस आ रहा है क्या सेंट्रल टेंडेंसी में? पक्का बेटा? डन। इसका निकाला फोटो, डन। चलो चलिए, तो चलो बेटा हो गया है। अब हम पढ़ते हैं डिस्पर्शन। आता है क्या आपको? चलो बेटा पहले मुझे बताओ व्हाट इज डिस्पर्शन। मैंने कल बताया था किसी भी डेटा के बदले, किसी भी डेटा के बदले सिंगल नंबर बताना वो कौन है? Central tendency. A single number which represents entire data is called central tendency. अब डिस्पर्शन क्या था बेटा?
डिस्पर्शन क्या बताएगा? वेरिएशन अमंग डेटा, आपके डेटा में क्या वेरिएशन हो रहा है, कितना फर्क आ रहा है। डिस्पर्स होना मतलब क्या है? वेरी होना। आपका डेटा कितना डिस्पर्स है, वो कितना नजदीक है, कितना बिखरा हुआ है, ये कौन बताएगा? डिस्पर्शन। बच्चों ऐसा कहा जाता है डिस्पर्शन को निकालने के चार मेथड। कितने बच्चे होते हैं? चार। फिर से बताओ, डिस्पर्शन में कितने मेथड है? चार। कौन कौन से? Range, mean deviation, quartile deviation and standard deviation. फिर से बताओ, डिस्पर्शन में कितने मेथड है बेटा? चार। कौन कौन से? Range, mean deviation, standard deviation and quartile deviation. Range आपको पता है, रेंज का फॉर्मूला क्या है? L minus S, L for largest, S for smallest. उसमें और एक कंसेप्ट क्या है? Coefficient of range, L minus S upon L plus S into hundred. But आपको याद होगा डिस्पर्शन में भले मेथड चार होते हैं बट मेजर दो है। मेजर कितने बेटा? दो। मेजर अगर कोई पूछेगा कितने मेजर से, क्या बताएंगे? दो। Absolute measure and relative measure. मतलब क्या है? डिस्पर्शन का ऐसा तरीका जिन्हें कुछ यूनिट होता है, किलोग्राम, ग्राम, मीटर, किलोमीटर, उन्हें हम लोग बोलते हैं एब्सोल्यूट मेजर। और जिन्हें कोई यूनिट नहीं होता है we call it as relative measure. बच्चों range, mean deviation, standard deviation and quartile deviation, these are absolute measure, उन्हें यूनिट होता है। और वही बेटा coefficient of range, coefficient of mean deviation, coefficient of quartile deviation and coefficient of variation, इनका कोई यूनिट नहीं होता है। ये कोई रिलेटिव मेजर, ये आपको पता होंगे बेटा आपको। ओके, एब्सोल्यूट रिलेटिव, जहां पे यूनिट होता है वो कौन है? एब्सोल्यूट, और नहीं होता वो कौन है? रिलेटिव। पक्का बेटा। और याद रखिए बच्चों, किसी भी डिसीजन मेकिंग के लिए, कंपेयर करने के लिए काम में कौन आता है? रिलेटिव मेजर, याद रखिए। चलो अब हम पढ़ेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ डिस्पर्शन। ओके, पहली प्रॉपर्टी आपको पता होगी बेटा, if all observations are same then range MD SD QD क्या होते हैं? सेम। आप बोले सर ये तो सेम प्रॉपर्टी सेंट्रल टेंस, लेकिन फर्क बता रहा हूं बच्चों। अज्यूम करो मेरे पास कुछ नंबर से पांच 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 पांच, तो बच्चों इनका मीन कितना हो गया? पांच। मीडियन कितना हो गया? पांच। मोड कितना हो गया? पांच। ज्योमेट्रिक मीन पांच, हार्मोनिक मीन पांच। If all numbers are same तो ये सभी क्या होते हैं? सेम। लेकिन अगर मुझे रेंज निकालना है, रेंज क्या होता है? Largest minus smallest. लार्जेस्ट कौन है? पांच है। स्मॉलेस्ट कौन है? पांच। फर्क कितना आ रहा है? जीरो। तो range, MD, स्टैंडर्ड डेविएशन, क्वाड्रेशन, सब लोग क्या होते हैं? जीरो। इसका मतलब अगर सभी नंबर क्या होते हैं? सेम, सेंट्रल टेंडेंसी भी सेम होता है, बट कितना नंबर जितना, बट डिस्पर्शन क्या होता है? सेम, बट कितना होता है? जीरो। डिस्पर्शन क्या बताएगा? वेरिएशन अमंग डेटा। अरे यार कि सभी नंबर सेम है, कुछ वेरिएशन है ही नहीं है, तो डिस्पर्शन इतना हो गया जीरो, रेंज भी जीरो, एमडी भी जीरो, क्यूडी भी जीरो। जीपा के बेटा ये पता होना चाहिए, ये पहली property. If all observation same तो ये सभी क्या होते हैं? सेम, और सबकी वैल्यू कितनी होती है? जीरो होती है। अगली बेटा अपनी प्रॉपर्टी कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन। कभी पढ़ा है क्या आपने? अपने कंबाइंड मीन पढ़ा है, इसका मतलब क्या है? <coughs> ध्यान सुनना, कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन। देखो बेटा, अगर मेरे पास दो ग्रुप है, वन और टू, पहले में एन वन ऑब्जर्वेशन है, दूसरे में एन टू ऑब्जर्वेशन है। पहले का मीन एक्स वन बार है, दूसरे का मीन एक्स टू बार है। पहले का स्टैंडर्ड डेविएशन सिग्मा वन, पता ना सिग्मा वन स्टैंडर्ड डेविएशन, दूसरे का सिग्मा टू। अगर मैं दोनों ग्रुप कंबाइन करता और मुझे वन और टू के कंबाइंड ग्रुप का निकालना है स्टैंडर्ड डेविएशन, सिग्मा वन टू का मतलब क्या है? कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन। उसके लिए एक छोटा सा फॉर्मूला है, under root N one into sigma one square plus D one square plus N two into sigma two square plus D two square upon N one plus N two. एकदम नन्ना सा मुन्ना सा फॉर्मूला है, बाहर करना बेटा अपने को, हाँ कि नहीं? बताओ कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन का नोटेशन क्या है? सिग्मा वन टू, और बोलो फॉर्मूला क्या है? Under root sigma, under root N one into sigma one square plus D one square plus N two into sigma two square plus D two square upon N one plus N two. अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है find a combined standard deviation, इसको निकालने के लिए सबसे पहले क्या चाहिए? एन वन एन टू, वो क्वेश्चन में दिया होता है। फिर चाहिए सिग्मा वन सिग्मा टू, वो क्वेश्चन में दिया होता है। बचा कौन? डी वन और डी टू। डी वन का मतलब क्या है? कंबाइंड मीन में से फर्स्ट का मीन लेस करो, X one two bar minus X one bar करो या X one bar X one two bar, कुछ फर्क नहीं पड़ता है, सेम आता है बेटा, क्यों बाद में माइनस का क्या होता है? प्लस। डी टू कैसे निकालेंगे? कंबाइंड मीन में से सेकंड का मीन लेस। फिर से बता रहा हूं, कंबाइंड डेविएशन निकालने के लिए एन वन एन टू पता है, सिग्मा वन सिग्मा टू पता है, बस क्या नहीं पता है? डी वन और डी टू। कंबाइंड मीन में से एक्स वन बार निकालो, डी वन मिलेगा। कंबाइंड मीन में से एक्स टू बार निकालो, डी टू मिलेगा। बट दिक्कत क्या है? X one bar X two bar तो पता है, बट एक्स वन टू बार नहीं पता है, निकालना पड़ेगा। कंबाइंड मीन का पता है क्या formula?
N one X one bar plus N two X two bar upon N one plus N two. तो कहने का मतलब क्या है, जब भी सम आता है कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन का, जब भी सम कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन का, फर्स्ट स्टेप में निकालो कंबाइंड मीन, फर्स्ट स्टेप में क्या निकालो, कंबाइंड मीन, फिर सेकंड स्टेप में निकालो डी वन और डी टू। एक बार डी वन डी टू मिल गया, फिर थर्ड स्टेप में क्या निकालेंगे, कंबाइंड डेविएशन। याद रहेगा बेटा, जब भी सम आता है कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन का, पहले क्या निकालेंगे, X one two bar, second step में क्या निकालेंगे, डी वन और डी टू, और थर्ड स्टेप में कंबाइंड डेविएशन। अब इसके ऊपर क्वेश्चन देखिए, सारा पार्ट समझेगा। प्रॉपर्टी थ्री हम बाद में पढ़ेंगे, थोड़ा डिफिकल्ट है, बहुत टाइम जाएगा इसके लिए। चलो बेटा, अब देखिए अभी तक इसके ऊपर क्वेश्चन पढ़ते हैं पहले हम लोग। ये स्केल ओरिजिनल प्रॉपर्टी बाद में बताऊंगा, पहले ये देखो, नहीं कंबाइंड वाला सम, क्वेश्चन नंबर फोर। चलो अभी ध्यान से देखो बच्चों, क्वेश्चन फोर करके फटाफट पढ़ ले एक बार सम। चलो पढ़ लिया, क्या बोला है, दो सैंपल है, दो ग्रुप है ऑफ साइज थर्टी और ट्वेंटी। साइज का मतलब क्या है, एन वन एन टू। देखो बच्चों, एन वन कितना दिया है थर्टी, एन टू कितना दिया है ट्वेंटी, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। दोनों का मीन, मीन मतलब क्या है, एक्स वन बार और एक्स टू बार। पहले का मीन कितना है फिफ्टी फाइव, दूसरे का मीन सिक्सटी। वेरिएंस का मतलब क्या है, सिग्मा का स्क्वायर। वेरिएंस क्या होता है, सिग्मा का स्क्वायर। बेटा वेरिएंस सिग्मा नहीं है, सिग्मा का स्क्वायर है। का सिग्मा वन पता होगा बेटा आपको, का सिग्मा वन का स्क्वायर सोलह है, तो सिग्मा वन कितना बेटा चार है। सिग्मा टू का स्क्वायर पच्चीस है, तो सिग्मा टू कितना है पांच है। समझा क्या बेटा, सिग्मा वन का स्क्वायर दिया और सिग्मा टू का स्क्वायर दिया, और आपको निकालना है क्या है, standard deviation of combined group, combined standard deviation. अभी अभी ताजा ताजा मैंने बताया था, जब भी सम आता कंबाइंड डेविएशन का, बोले सबसे पहले क्या निकालेंगे, फर्स्ट फाइंड कंबाइंड मीन। पहले क्या निकालेंगे, कंबाइंड मीन। क्या फॉर्मूला है, N one X one bar plus N two X two bar upon N one plus N two. समझा क्या, वैल्यू पुट चलो कल से फटाफट। एन वन कितना है थर्टी, एक्स वन बार फिफ्टी फाइव। बोलो बच्चों एन टू कितना रे twenty, X two bar sixty upon N one plus N two. चलो फटाफट कैलसी चलाओ। थर्टी इंटू फिफ्टी फाइव कितना आता है वन सिक्स फाइव जीरो।
चलो करो फास्ट फास्ट कैलसी पे। One six five zero plus twenty into साठ बारह सौ डिवाइडेड बाय क्या होगा बेटा फिफ्टी, कितना आएगा फिफ्टी से आ रहा है क्या रे? आ रहा है। फर्स्ट स्टेप में क्या निकाला? कंबाइंड मीन आ रहा है क्या? सेकंड स्टेप में क्या निकालेंगे? डी वन और डी टू सबको झेप रहा है क्या? पक्का। How to find D one, combined mean में से फर्स्ट का मीन लेस करो। कंबाइंड मीन कितना है? फिफ्टी सेवन, उसे फर्स्ट का मीन लेस, डी वन टू आ रहा है क्या? How to find D two, combined mean में से सेकंड का मीन लेस, कंबाइंड मीन में से सेकंड का मीन क्या करेंगे? लेस, कितना आ रहा है? Minus three. डी वन मिला, डी टू मिला, स्पीड ठीक है क्या? फर्स्ट स्टेप में क्या निकाला? कंबाइंड मीन, सेकंड स्टेप में क्या निकाला? डी वन डी टू, और थर्ड स्टेप में क्या निकाला? अब निकालेंगे कंबाइंड डेविएशन। बोलो क्या फॉर्मूला है? Under root N one into sigma one square plus D one square plus N two into sigma two square plus D two square upon N one plus N two. Simply value put करना है। बोलो बच्चों एन वन कितना आता? Thirty, sigma one square, sigma one कितना है? सब कुछ है ना, फोर, फोर का square sixteen, D one square, D one कितना है? दो, दो का स्क्वायर चार, एन टू कितना बताओ? ट्वेंटी। फिर बताओ बच्चों सिग्मा टू कितना है? सिग्मा टू कितना बेटा? पांच, पांच का स्क्वायर पच्चीस। फिर बच्चों डी टू कितना है? डी टू कितना? माइनस तीन, तीन का square now, upon N one plus N two. पक्का? चलो बेटा अभी कैलकुलेशन करते हैं। मैथ्स के बेसिक फंडे, जिनका मैथ्स वीक है स्टेप बाय स्टेप करो, मैथ्स के बेसिक फंडे फॉलो करो। सबसे पहले सॉल्व करेंगे ब्रैकेट, फिर मल्टीप्लाई, सिक्सटीन प्लस फोर ट्वेंटी इंटू थर्टी कितना आ रहा है? सिक्स हंड्रेड। देखो बच्चों सिली मिस्टेक नहीं करना, आपको सब कुछ आपको आता है, एकदम आराम से करो, एक्यूरेसी चाहिए बेटा, टाइम लगा तो चलेगा। थर्टी फोर इंटू ट्वेंटी कितना आ रहा है? Six eighty, six hundred plus six eighty कितना आ रहा है? वन टू एट जीरो आ रहा है क्या? डिवाइडेड बाय फिफ्टी करो, फिर उसका रूट निकालो बेटा। सेवन जीरो फाइव पॉइंट सिक्स का रूट कितना आता है? मेरे पास यहाँ पे कैलसी पे नहीं चल रहा है, नहीं कुछ गड़बड़ किया क्या हम लोगों ने, लग रहा है मुझे। <coughs> सिग्मा वन कितना है? फोर का स्क्वायर सिक्सटीन है, सिग्मा टू पाँच का स्क्वायर छः सौ, और यहाँ पे पच्चीस प्लस नौ थर्टी फोर इंटू बीस सिक्स एटी।
ओके सॉरी, ये 1280 डिवाइडेड बाय 15, सॉरी कितना आ रहा है बेटा, सॉरी 25.6 आ रहा है, सॉरी माय मिस्टेक, 25.6, उसका रूट निकालो, शायद से रूट बेटा 5 पॉइंट समथिंग, मुझे एक्जैक्टली याद नहीं आ रहा है, मुझे आंसर एक्चुअली क्या 5.06 कुछ तो आता है, 5.05 5.06 आता है, एक बार चेक कर लो बेटा, शायद से ऑप्शन बी से मैच है, शायद से बेटा, क्योंकि मेरे पास अभी मेरे पास जो कैलकुलेशन में रूट का बटन नहीं है, सॉरी माय मिस्टेक, ओके बेटा, लेकिन आप लोग एक बार ट्राई कर लीजिए, जो भी आंसर आता है, ओके, जहाँ मुझे लग रहा है शायद से 5.0 आ रहा है बेटा, चेक कर लेंगे, चलेगा, मुझे लगता है सबको कॉन्फिडेंस आ रहा है क्या बेटा, पक्का? तो क्या कंबाइंड डेविएशन पक्का सबको समझ में आ रहा है क्या, ये कंसेप्ट पूरी क्लियर है अपने को 100% श्योरली। अब मैं आपको एक लास्ट कंसेप्ट बता रहा हूं, उसका मैं टास्क आपको दूंगा, आप सॉल्व करें, बस डिस्कस करूंगा। देखो क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन 3 में क्या है, दो कंपनी है, कंपनी ए और कंपनी बी, दोनों कंपनी का डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन दिया और क्या बोला है, डिविडेंड के मामले में कौन सी कंपनी ज्यादा कंसिस्टेंट है, it is application of application of dispersion. देखो कभी के एग्जाम में बोलेंगे which company is more consistent, कभी कभी क्या करेंगे, दो बैट्समैन करन देंगे और बोले कौन सा बैट्समैन ज्यादा कंसिस्टेंट है, कौन सा ज्यादा स्टेबल है। तो याद रखिए जब भी एग्जाम में बोलेंगे which company is more consistent, which batsman is more stable, जब भी इनमें से कोई भी शब्द आएगा ऑलवेज फाइंड सीवी। क्या निकालेंगे बेटा, सीवी। देखो कंपनी ए और कंपनी बी का डेटा पता है, कंपनी ए का बेटा डेटा का टाइप कौन सा होता है, discrete data without frequency, discrete data without frequency. I hope बेटा आपको सबको मीन निकालना आएगा। कंपनी ए के लिए पहले मीन निकालो, समेशन एक्स अपॉन एन, फिर निकालो स्टैंडर्ड डेविएशन जो फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा उससे, फिर सीवी निकालो। सीवी पता है क्या, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। सीवी क्या होता है, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। जब भी सम आता है कंसिस्टेंसी कम, क्या निकालेंगे, सीवी। ये करना मतलब करें, सीवी का फॉर्मूला क्या है, sigma upon x bar into hundred. पता है क्या बच्चों, सीवी का फॉर्मूला क्या है, sigma upon x bar into hundred. Company A का सीवी निकालो, फिर कंपनी बी का डेटा दिया बेटा, discrete data without frequency. Company B का पहले मीन निकालो, कंपनी बी का सिग्मा निकालो, फिर कंपनी बी का सीवी निकालो। क्या formula, sigma upon x bar into hundred. A का सीवी निकाला, बी का सीवी निकाला, दोनों का सीवी निकालो बेटा। और याद रखिए जिसका सीवी कम आएगा, जिसका सीवी कम, सीवी का मतलब क्या होता है, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। पता है क्या सीवी क्या होता है, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। जिसका सीवी कम, जिसका वेरिएशन कम होगा वो ज्यादा क्या होगा, कंसिस्टेंट। कॉमन सेंस की बात है, आप पढ़ाई जब करते हो बेटा, आपके पढ़ाई में जब वेरिएशन कम होता है तो you are more consistent. Assume करो कोई बच्चा है आज 10 घंटे पढ़ रहा है, कल 2 घंटे पढ़ रहा है, परसों 6 घंटे पढ़ रहा है। अगर आपके पढ़ाई में बहुत सारा वेरिएशन है, यू आर लेस कंसिस्टेंट। बराबर हर रोज अगर आप 7-8, आज भी 7 घंटे, कल 8 घंटा, परसों 7, फिर 8, ऐसे पढ़ोगे तो यू आर मोर कंसिस्टेंट। समझा के बेटा, जितना वेरिएशन क्या होगा कम, उतना आप ज्यादा कंसिस्टेंट हो। तो जब भी पूछा है which company is more consistent, दोनों का क्या निकालेंगे, सीवी, और जिसका सीवी क्या होगा कम, दैट इज मोर कंसिस्टेंट। कर पाएंगे बेटा, दोनों का सीवी निकालो, जिसका सीवी कम आएगा उसे बोलेंगे ज्यादा कंसिस्टेंट। झेपा क्या बेटा, it is all about the application of dispersion. सब इससे कंफर्टेबल है। आज अभी जितना मैंने पढ़ा है पक्का समझा क्या बेटा? आज हमने क्या क्या पढ़ा बच्चों बताओ? कंबाइंड हार्मोनिक मीन पढ़ा, फिर क्या पढ़ा? Application of A M G M H M if all numbers are same, फिर दो नंबर में A M G M H M का फॉर्मूला, फिर दो नंबर में A M G M H M का रिलेशन पढ़ा, फिर एनी नंबर के लिए रिलेशन पढ़ा, फिर क्या पढ़ा? Application of A M G M H M पढ़ा बेटा हम लोगों ने, फिर डिस्पर्शन के कंसेप्ट देखे, फिर डिस्पर्शन के प्रॉपर्टी में if all numbers are same वाला प्रॉपर्टी पढ़ा, कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन हमने पढ़ा, फिर हमने क्या पढ़ा? एप्लीकेशन ऑफ सीवी पढ़ा। समझ में आ रहा है कि बेटा आपको? बस इसमें एक लास्ट, और हाँ हमने सेंटर टेंडेंसी का थ्योरी का चार्ट भी डिस्कस किया। बस एक प्रॉपर्टी बस अपने बाकी है, चेंज ऑफ स्केल और change of origin for dispersion, वो थोड़ा सा टेक्निकल है, उसको मैं नेक्स्ट लेक्चर में अच्छे से बेटा बताऊंगा। चलेगा? I hope आज लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा बेटा। आपके जो मेरा फीडबैक है आप मुझे शेयर कर सकते हो बेटा। मेरा इंस्टाग्राम पे अगर मुझे फॉलो करते हो बेटा, इंस्टा का मेरा आईडी है RAJ अंडरस्कोर AWETE। इंस्टाग्राम का जो मेरा आईडी है उसमें बेटा फॉलो कीजिए। मैं आगे रिवीजन के वीडियो कब कब आते रहेंगे मैं वहां पे बता जाऊंगा बेटा। इंस्टाग्राम मुझे फॉलो कीजिए, मैं वीडियो के बारे में बताऊंगा। उसके बेटा अलावा मेरा जो यूट्यूब चैनल है, यूट्यूब पे अगर सर्च करो with the name of RAJ AWETE, तो यूट्यूब पे जो मेरा चैनल है वहां पे मैंने मैथ्स के बहुत सारे videos अपलोड किए, तो वो भी आप रेफर कर सकते हो बेटा, उनको भी प्लीज आप देख लीजिए। ओके, और मैं और आपके लिए videos लेके आऊंगा। ओके, मैं मेरा प्रॉमिस है, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। और अगर आपको पता है क्या इस वजह से अगर मैथ्स पे कॉन्फिडेंस बढ़ रहा होगा, okay it is good thing बेटा, प्लीज अच्छे से पढ़ाई कीजिए। और trust me, maths is a very scoring subject, समझा तो बहुत स्कोरिंग है बेटा। और मैं कोशिश करूंगा कुछ ही दिनों में मैं आपको मैथ्स में आपको बेटा एक्सपर्ट बनाऊंगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा, लेकिन आपको भी उतना ही पढ़ना जरूरी है। ठीक है बेटा, चलिए, thank you so much, have a nice day, take care, take care of yourself and your family. अपना ख्याल रखिए अपना प्लीज।